परशक्ताने केवल गुमाता की सेवा से गुपाल जी की प्राप्ति हो और कोई साधन गजन नहीं किया एक पटेल भक्त के गई जतीपुरा गुवर्णन की राज्जी में गुसाइन जी की शिश्ष हुए गुसाइन जी से प्राप्न के करी जैजै और तक पचु जाने नहीं अनपड आदमी हैं आप हमारे योगी हमें कोई सेवा प्रदान करो गुसाइन जी ने कई भी यार तू कचुम मत करो तू नार्जी की गयन की सेवा करो शिनाज जैक की गौशाला में पटेल भक्त को गोश सेवा दे जो और पटेल भक्त ऐसी प्राण प्रण से सेवा करवे लगो रोज उनके नीचे सूखी रेत विचानो रोज उनको बहारनो रोज गाय को सहलानो रोज घवा के खानो रोज शला के सोनो ऐसी सेवा पटेल वरत में करी एक दर बड़ी ध्यंकर बारिश वही बहुत तेज वर्शा गुसाइन जी ने मंदर के बंडारी को कहे रख्यो कि भाई बंडारी ये नाज जी को बह सेवक है और यांको कोई वस्तू की आविश्यक्ता होए तो एक पातर एक बोजन की पत्तर यांको रोज दिया उपर एक पत्तर वो रोज पटेल वगत जाते रोज एक पातर लेके बोजन करते एक बड़ी बारिश बही बहुत वर्शा गई अगयान के नीचे से सूखी रेट विशावे में पतेल वगत को देली है गई पतेल वगत ने सोची बोजन मिले ना मिले पर देयन को कोई परिशानी नहीं होनी चाहिए बोजन लेवे नहीं गई पतेल वगत वादन श्रीनाज जी स्वेम पतेल वगत के लिए पातर ले नाज जी पातर लेवे कैसे जाते बारश है रही दो माता को कश्ट होता सूखी रेत बिछानी ही तो लेवे यम्में तेरे लिए ले आगे तुखा ले अब धीरे धीरे श्री नाज जी कभी पीतांबर छोड़ जाएं कभी वहां अपनों पटका छोड़ जाएं अब घुसाइ की ज़रोत नहीं अब तो यहीं पातर आज हो तो गुसाइं जी ने मन में विचार कियो कि श्री नाज जी से या गोहत्त के दर्शन की बेना रहो नहीं जाए तो आप पटेल लुगत को गुसाइं जी ने छड़ीदार के रूप में सेवा दे तो कहीं मत जावे नाज जी को मत जी रातरी के समय मंदल से श्री नाज जी बाहर निकले और नाज जी के सासा सैपड़ों यूटियां गोपियां उनके पीछे पीछे निकले चंद्र सरोबर जितीपुरा में महाराज वह और वा महाराज में राधारानी के स्वरूप को देख के राधारानी वैसे तो शांसंदर को एसो श्रीनाप जी को विराए वह न कवस्त्र गिर रहे हो कहीं आगुशन जर्रह आप जो छडिदार हो पटेब भगत वह पीछे पीछे गयो का जा रहे हैं पेले दारी करवे कि अब आगुशन को बीर रो पीटामर पूर ले रहे हैं और पोट बांधली सामाई हैं कि icheई जógब पहुंचे मंदल में तो पठेल वगत ने कई नतीजी जुसाइं जी तो अफरस करकर नहीं रहे गता सर्फ आहि infinitely अगले दन गुसाइं जी से पठेल वगत ने हिसकाइद कर्या कुड़े माहाराइज आप जाने नहीं ृ جितने सीधे Face पतों नहीं कितनी लोगाईन को मंदर में गुसा रखते हों और वे सब की सब लोगाई रोज रात में याके पीछे-पीछे निक रहे हैं और एक लोगाई तो ऐसी है जाके रूपे ये मोई देनलट्टू हैं और आपको बरुस्व नहीं हो तुमारा ये पोट गेड़ो ये आ कि आप बिचारे भोरे बारे वगत को यह भी नहीं पतों कि गौव सेवा के प्रभाव से याकु स्ठाकुल जी के साक्षात रास बीला को दर्शन हो तो यहीं सोचने कि लोगाईन को कहां ले गयो कौन के पीछे भूम रहे हो का भूम रहे हो सीरो सादो बोरो बारो वक्त हो महाराज कितनी लोगाई मंदल में घुसा रखी हैं सब अब्रस ब्रश्ट कर रखो हो गुसाइंदी के नेत्रन में आशु आगे घड़ जी आप नहीं जानों गौव सेवा के प्रभाव से गौव सेवा के प्रताप से आपको नाजी की निक्त रस्मई रास बीला को दर्शन क्योंकि बिसकंद पराण में लेखा कामास्तु वांचितास तस्य गाव गोपास्च गोविकां ठाक्र जी की पहली चहेति वस्तु पहली प्रिय वस्तु गावव गईया-मेया है कुछ नहीं जाता आगे घंटा गर में गोव माता की रक्षा के लिए श्री यमना जी की रक्षा के लिए एक एतन करो हमारी आप सबसे प्राथना है और एक दिन पहले भी हमने आपको कई बार बता चुके हैं आज भी बता रहें सेव्यमना.org जो वैक्साइट है आप उस पर जाएं प्रेटिशन साइन करें जितने लोगों से आप करा सकते हैं क्योंकि भाई हम लोग यमना श्रक का पार्ट रोज करते हैं यमना जी को भुरव अपने आप रहें यह सच्चा पाठ है कुछ त्रियात्मक रूप से होना चाहिए केवल पाठों से कुछ होना जाना है हम भूप पाठ करें खूब चुनरी मनुरत करें खूब दुब्दा विशेव करें और यमना जी मां हुए नहीं यमना जी किर्णा होने का हमें कोई कुरेटे भावना से भावना से게प से चुड़ी महाराज कर दीजन अधने पर वईया चराने के जाने पर गोपियों की क्या इस्तितिए होती थी गोपिया क्या चल्चा किया करती थी उसका वर्णुचुक्देवी महाराज ने व्युवल गीत के माध्यूं से किया रहे आजकी चर्चा को यही विश्राम देगे समय अपनी कोनिता की ओर है और कल गठा का विश्राम दिवस है नो जरा अब खरपाँ से इस कलब थिरस का लाब हुसको मिला है हम लोग इसका लाब लें कर विश्राम दिवसे और कर कथा का समय भी ठोड़ा परिवर्तित हो कर बारे बज़े से कथा शुरू होगी तीर बज़े कख सब समापन हो जाएगा तो आप लोग पी का दिन तो है लिए आप लोग समय से बढ़ारने की करपा करें इसी के साथ लानी तो यही विश्राम आर्थी की प्रियाली करें आर्थी के लिए सब लोग खड़े हो जाएगे